Hello everyone, welcome to your channel AK Sir. आज ट्राइबल मूवमेंट्स ये वाला टॉपिक देखते हैं। It is very crucial and important for the F Y B A exams, T Y B A, M A, U P S C, M P S C, तमाम एग्ज़ाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। चलो, ट्राइबल ये बेसिकली जो आदिवासीज़ है, जो कबीले में जो लोग रहा करते थे, जिनका एक अलग ही सोशल स्ट्रक्चर हुआ करता था, रिलीजन थोड़ा उन लोग लाइक फोर्सेस ऑफ नेचर के अंदर नेचर वर्शिप में बिलीव किया करते थे। तो अब देखते हैं कि यहाँ पे ईस्ट India कंपनी का जो रूल है इनके लिए कैसे साबित होता है। ऑब्वियसली इनके लिए भी जो कोलोनाइजेशन है ईस्ट India कंपनी का वो अच्छा नहीं रहा। जैसे पीजेंट्स ने अटैक किया था, जब उनके राइट्स वगैरह के ऊपर बनाती है तो पीजेंट्स अटैक करते हैं, रेसिस्ट करते हैं ईस्ट India कंपनी और ब्रिटिश गवर्नमेंट को। तो सेम वैसे ही यहाँ पर, लेकिन थोड़ा सा इनका कुछ तरीका अलग था because they were tribal और इनको ट्राइबल इंडिपेंडेंस वगैरह ये सब काफ़ी पसंद थी। चलो, जो इसके मेन एरियाज़ है वो झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड बंगाल। आगे बढ़ते हैं, causes of the tribal revolt. Causes क्या है? Expansion of the British colonial rule since from the ancient days, और फिर उसके बाद में मुस्लिम इन्वेजन हुआ, दिल्ली सुल्तान्स, मुगल्स, इन्होंने कभी जो ट्राइबल्स हैं ना तो उनके साथ में इतनी छेड़छाड़ नहीं की। उनका एक अलग ही, जैसे मैंने कहा कि सोशल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर था, तो अपने में ही खुश रहते थे और फॉरेस्ट वगैरह में अपना खास करके उनका बसेरा हुआ करता था। लेकिन ब्रिटिशर्स को कैसा है कि उनको टेरिटरी ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम चाहिए, इम्पीरियलिस्टिक नेचर के थे वो, तो वहाँ से भी रिसोर्सेस में वो लोग बेनिफिट देखते थे। तो उन्होंने क्या किया कि जो उनके मिनरल जोन्स वगैरह जहाँ पे रहते थे वहाँ पे अच्छे खासे मिनरल्स थे, तो वहाँ से उन्होंने वो भी एक्सट्रैक्ट करना चालू किए। अब ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या होता है? शिफ्टिंग कल्टीवेशन को हम लोग झूम कल्टीवेशन भी कहते हैं बहुत जगह पर। ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन आज यहाँ पर एक पर्टिकुलर लैंड है, लैंड के ऊपर एक पर्टिकुलर ट्राइब खेती बाड़ी करता है, after some point of time के बाद में वो दूसरे लैंड पर के जाके बाद में खेती करता है, तो उसको कहते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन। तो ये जो प्रैक्टिस था इसको ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बैन कर दिया, उनके ऊपर टैक्सेस वगैरह लगाए गए थे। 1831-32 में कोल नाम की जो ट्राइब है जो सिंहभूम वगैरह के अंदर पाई जाती है, that is in Jharkhand, वो उन्होंने रिवोल्ट करते हैं ब्रिटिश के खिलाफ because उन्होंने ट्रेडिशनल शिफ्टिंग कल्टीवेशन के ऊपर बैन लगा दिया था। पेनिट्रेशन ऑफ द एक्सप्लॉइटर्स, अब ये पेनिट्रेशन ऑफ द एक्सप्लॉइटर्स क्या है? वो डीपली उनके लैंड तक पहुंच जाते हैं और उसके बाद में उनके ऊपर ट्राइब्स के ऊपर जो नेचुरल रिसोर्सेस है तो वो भी वहाँ से मैक्सिमम तरीके से एक्सट्रैक्ट करना, और इसी की वजह से जो Santhal है, Santhal एक ट्राइबल पॉपुलेशन है और ये खास करके बंगाल और बिहार के अंदर ज़्यादा लोकेटेड थे। उन्होंने रिबेलियन किया 1855 में। ये सब बाद बाद में आगे अपन डिटेल में देखेंगे। Socio religious affairs of the tribals 1846 में ब्रिटिशर्स ने एक social legislation that is human sacrifice abolition act लगाया। अब ये तो एक हिसाब से अच्छा ही है कि भाई किसी पर्सन की बलि नहीं देना चाहिए, लेकिन जो कोंड नाम की जो ट्राइबल कम्युनिटी थी तो उनके अंदर ह्यूमन सेक्रीफाइस का चलन था, तो उनको लग जाता है बुरा। क्रिश्चियन मिशनरीज़ की जो एक्टिविटीज़ होती हैं, अब बहुत सारे जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ थे वो जो क्रिश्चियन मिशनरीज़ की एक्टिविटीज़ थे, उन्होंने सोचा कि हमारे जो धर्म है, हमारा जो कस्टम कल्चर है, तो वो उसके ऊपर सीधा के सीधा अटैक है। क्रिश्चियन मिशनरीज़ को सपोर्ट था ब्रिटिश गवर्नमेंट का, वो भी सही एकदम सोच रहे थे। तो ट्राइबल्स ने यहाँ पर रिवोल्ट किया ब्रिटिशर्स के एरिया में। अब यहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन वगैरह का जो अंग्रेज़ों का जो एक्सप्लॉयटेशन था और उनकी एक्टिविटीज़ वगैरह थी जो क्रिश्चियन मिशनरीज़ की, उसको फाइनली यहाँ पर ख़त्म करने के लिए exploitation by the outsiders and to expel them from the areas, tribals manifested their anger through the various movements including revolts. तो अंग्रेज़ के खिलाफ जो भी बाहर से आके बसे हुए थे उनके खिलाफ इन्होंने यहाँ पर मुहिम चलाई। और देखते हैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट ट्राइबल रिवोल्ट्स। चुआर नाम का एक रिवोल्ट है। अब ये चुआर रिवोल्ट बेसिकली कहाँ पर होगा, ये देखो, ये पर्टिकुलर एरिया है, ये जितना भी येलो एरिया दिख रहा है it is of the west modern West Bengal. Modern West Bengal में एक डिस्ट्रिक्ट है, तो वहाँ से ये रिवोल्ट राइज होता है। अगर India के मैप में देखोगे तो ज़्यादा यहाँ पर ये क्लियर नहीं दिख रहा, लेकिन ये पर्टिकुलर एरिया में it is of the Bengal. तो Chuar revolt lived in the Jangal Mahal और दी नॉर्थ वेस्टर्न मिदनापुर, ये बंगाल का एरिया है। बेसिकली है ना, वो फार्मर्स और हंटर्स हुआ करते थे, निचली जाति के होते थे। और ये पाइक्स वगैरह, पाइक बेसिकली हेरिडिटरी पुलिसमैन होता है या तो सोल्जर भी आप समझ सकते हैं। लोकल ज़मींदार के अंडर में ऐसे सोल्जर की हैसियत से काम करते थे, जिनकी वजह से उनको टैक्स फ्री लैंड वगैरह मिलता था, सैलरी नहीं मिलती थी, तो वो उसमें खुश थे। जब ईस्ट India कंपनी यहाँ पर आती है तो उन्होंने बहुत ज़्यादा टैक्स बर्डन ज़मींदार के ऊपर डाल दिया, मतलब ज़मींदार को ही अपना मालिक मानते थे, और इसी की वजह से पाइक और चुआर नाम के जो लोग हैं तो इन्होंने रिवोल्ट किया अपने ज़मींदार के हक में। और ये जो अपराइजिंग है वो 1768-69 से 1799 नियरली अराउंड 30 इयर्स तक के चला। आगे देखते हैं ये भिल्स। अब भिल्स का भी एरिया यहाँ पे देख लेते हैं। ये देखो, ये भिल्स का एरिया है। अब यहाँ पर ये खानदेश नाम का जो टेरिटरी है तो यहीं से विंध्यास पास होगा, तो यहीं पे खानदेश वगैरह पड़ता है। तो Bhils basically majority of the Bhils are in the Madhya Pradesh, तो मध्य प्रदेश के अंदर इनके एरिया बहुत ज़्यादा है। अब भिल्स के बारे में देखते हैं।
Hill ranges of the Khandesh, British occupation Khandesh 1818। अब ये है ना मराठास के अंडर में हुआ करते थे, जो bhill की आबादी है। 1818 में क्या हुआ, मराठा पावर पूरी तरीके से क्रश हो जाता है, ठीक है, एंग्लो मराठा वॉर 3 के बाद में। अब भिल्स को ये ज़रा भी पसंद नहीं था कि जो ये आउटसाइडर्स मतलब जो ब्रिटिशर्स हैं वो यहाँ पे इनकी टेरिटरी के ऊपर एनक्रोच करें। ऐसे ही कहा जाता है कि जो एक त्रिम्बक जी हैं, जो एक बागी मंत्री थे बाजीराव, ये जे है बाजीराव सेकंड के, उन्होंने यहाँ पर भिल्स लोगों को इंस्टिगेट किया ताकि हम खानदेश को वापस से अपने हक में ले लें। अब उसके बाद में जनरल इंसरेक्शन, वापस से एक रिवोल्ट होता है 1819 में, और भिल्स वगैरह एक ही बार में शांत नहीं होते, उनको बार बार रिवोल्ट करना होता है। लेकिन फिर भी कैसा है ना, यहाँ पे देखो जो ब्रिटिश है तो उनकी इस मिलिट्री फोर्स बहुत ही ज़्यादा सुपीरियर थी एज़ कंपेयर टू भिल्स। वो लोकल आबादी है, उनके पास भाला, छुरी, चाकू वगैरह यही सब तीर तलवारें होती हैं, लेकिन इनके पास में बहुत ही डिसिप्लिन्ड आर्मी होती है और बहुत अच्छे वेपन्स होते हैं। तो इन्होंने दो तरीके से काम किया है, एक तो जो मानता है उसको मनाओ और जो नहीं मानता है तो उसको सप्रेस कर दो, मतलब उसको सीधा ख़त्म कर देना है। लेकिन फिर भी जो ब्रिटिश है ना, यहाँ पर भिल्स को अपनी तरफ नहीं कर पाते हैं। तो ये बहुत ही हार्डी ट्राइब्स थे ये। अब kol का रिवोल्ट देखेंगे यहाँ पर। अब kol कहाँ पर है, जैसे मैंने बताया सिंहभूम में है। अब देखो यहाँ पर ये पर्टिकुलर एरिया इस तरफ कोल्स का पड़ेगा, छोटा नागपुर प्लेट्यू। अगर छोटा नागपुर प्लेट्यू देखोगे ना तो ये नागपुर तो इधर पड़ता है, लेकिन उसको नागपुर छोटा नागपुर बताया गया है। डेक्कन रीजन जैसे मैं लाइन खींच रहा हूँ ऐसे जा कर के, फिर ये नीलगिरी से ऐसे जा कर के, ये ऐसे, इतना बड़ा डेक्कन है। ये वाला जो एरिया है ये हो गया ईस्टर्न कोस्ट, ये वाला हो जाता है वेस्टर्न कोस्ट, यहाँ पे पड़ता है नीलगिरी, और नीलगिरी में ही है ना ये जो दोनों है, लाइक डेक्कन का जो सॉरी ईस्टर्न घाट्स और ये वेस्टर्न घाट्स हैं, ये आकर के नीलगिरी में मिलते हैं यहाँ पर, that is in South India. आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर kol रिवोल्ट के बारे में अपन बात कर रहे थे। 1830 से लेकर के 31 तक के जो सिंहभूम के जो ट्राइबल लोग थे, ये बिहार झारखंड वाले, तो देखो बिहार पहले काफ़ी बड़ा था, उसको काट करके फिर झारखंड बना है इन द ईयर 2000 एडी। अब चीफ रीज़न उनका क्या था कि ब्रिटिशर्स ने उनकी ज़मीन वगैरह हड़प ली है और कोल्स को यहाँ से जो उनका एक जीने का साधन था वो छीन लिया उन्होंने। kol रिवोल्ट छोटा नागपुर रीजन में होता है और उसके बाद में उनकी जो ज़मीनें हैं हिंदू मुस्लिम सिख मनी लेंडर्स को रेवेन्यू कलेक्शन के लिए दे दिया गया था। वो बहुत ही ज़्यादा उनके रेवेन्यू रेट्स वगैरह होते थे। ब्रिटिशर्स की जो जुडिशल और रेवेन्यू पॉलिसीज़ थी, उनका जो ट्रेडिशनल सेटअप था, जो हिसाब से वो लोग न्याय वगैरह करते थे, वो एकदम ही अलग था। और रेबेलियन ये सारे जगह पर होते हैं, रांची, हज़ारीबाग, पलामू, मानभूम।
उन्होंने थोड़ी बहुत विक्ट्रीज वगैरह जीती है, लेकिन फिर उसके बाद में ब्रिटिशर्स के सामने कौन जीत पा रहा है। तो बात यही हो जाती है कि रेवोल्यूशन हुआ, रेबेलियन हुआ, नॉट रेवोल्यूशन, रेबेलियन हुआ, लेकिन, अ, हमारे लोग जीत नहीं पा रहे थे बिकॉज, अ, एक अगर साथ में रेबेलियन होता या रिवोल्ट टाइप ऑफ कुछ होता, जैसे 1857 में हुआ था, तो it would have been a put a greater stress और the effect on the policies of the East India Company और दी ब्रिटिश गवर्नमेंट। खासीज रिबेलियन, खासी देखो एक प्रिमिटिव ट्राइब है। अब इसको भी अपन देखते हैं खासी कहाँ पर है। खासी, गारो, जयंतिया, ये वाला, ये बेसिकली मेघालय के ट्राइब्स हैं, ठीक है, मेघालय। आगे बढ़ते हैं खासी रिबेलियन से। खासी एक प्रिमिटिव ट्राइब है, मतलब पुरानी जैसे आदिवासी रहते हैं। और जयंतिया और गारो हिल्स, तो खासी, जयंतिया, गारो, ये हिल्स के नाम भी हैं मेघालय के अंदर। ये आसाम वगैरह के अंदर, अ, पहले आसाम में ही पड़ता था, लेकिन आज स्पेसिफिकली मेघालय में पड़ता है ये। Rebelled against the British authority 1765 में ये इनसे कांटेक्ट में आते हैं और उसके बाद में वो लोगों ने सिमिलर अपराइजिंग्स किए, जैसे सिंघास वगैरह, अ, वहाँ की कम्युनिटी वगैरह को भी कहा जाता था। इंग्लिश जो कैप्टर है जिसका नाम है न्यू फिले, यहाँ पे वो सप्रेस करता है रिवोल्ट, ये एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और कुछ रिवोल्ट हुए जिसका आप नाम नहीं याद रखोगे तो भी चल जाएगा, कपाचो, राकास, नागाज और कुकूज, ये बेसिकली नागालैंड वगैरह जो भी बनता है वहीं के ट्राइबल लोग होते हैं। Santhal रिवोल्ट, अब ये Santhal रिवोल्ट क्या है, Santhal हुल भी कहा गया है इसको, Santhal हुल मतलब हुल मीन्स अ रेबेलियन। ये ईस्ट India कंपनी के खिलाफ था और ये बड़ा धाकड़ और ख़तरनाक था ये Santhal revolt. Santhal revolt eastern Jharkhand, West Bengal, southern Bihar, इसका एरिया काफ़ी अच्छा खासा बड़ा था ये। और एक Munda रिवोल्ट, दो जो थे वो रिवोल्ट, वो बड़े ख़तरनाक थे और ब्रिटिशर्स को उन्होंने काफ़ी हिला के रख दिया था। चलो आगे देखते हैं। Activities of the landlords and money lenders accompanied a huge increase in the revenue burden. मतलब लैंडलॉर्ड जो है, ज़मींदार है, जो इनको पैसे देते हैं, मनी लेंडर्स हैं, उसके बाद में बहुत सारा रेवेन्यू बर्डन के ऊपर पड़ जाता है। और disaffection among the tribal peasants. अब हुआ क्या कि इनकी जो सर्विसेज है ना, वो यूरोपियन रेलवे कॉन्ट्रैक्टर्स भी लेते हैं और ज़बरदस्ती उनसे काम करवाते हैं, पैसे नहीं देते हैं। बहुत सारे जो ट्राइबल लोग हैं वो यहाँ से माइग्रेट भी हो जाते हैं। उनको एक सीधा साफ संकेत ये मिल रहा था कि हमारे भाई बंधु यहाँ से माइग्रेट हो रहे हैं, हमारी ट्राइबल कम्युनिटी ख़त्म हो रही है, हम हमारे ऊपर प्रेशर आ रहा है, अगर अभी हथियार नहीं उठाएँगे तो हमको प्रॉब्लम आ जाएगा। तो जून 1855 में सिद्धू कानू, ये दो भाई रहते हैं, उन्होंने यहाँ पर रेबेलियन के लिए कॉल किया और उसके बाद में भगनादीही नाम का जो एक प्लेस है वहाँ पे असेंबल होते हैं। ब्रिटिश रेवेन्यू सिस्टम के खिलाफ वो लोग ने हल्ला बोला कि जो भी हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ब्रिटिशर्स सबसे फर्स्ट, अ, ग्रेड यहाँ पर इनको इम्पोर्टेंस दिया जाए, जैसे इनइक्वालिटीज़ उन्होंने पैदा की है। Santhal रेबेलियन फ्यू मंथ्स तक के लिए यहाँ पर चला और उसने इम्पीरियल कंट्रोल, यहाँ पर ब्रिटिशर्स की एकदम, अ, नींव हिला डाली थी उसने। रातों की नींद, चैन, सब सुकून उनका गायब हो चुका था। इतने खतरनाक थे ये लोगों के, इन्होंने ठान लिया था कि बस अब आर पार की लड़ाई होनी है। और ये काफ़ी अच्छे से इन्होंने Santhal हुल को कवर किया है ग्रोवर एंड ग्रोवर और बिपिन चंद्रा के अंदर। Course of the rebellion rebels also received a good deal, मतलब जो दूसरे जो और प्रताड़ित लोग थे तो उनसे उनको सपोर्ट मिलता है। सेंटर ऑफ द रेबेलियन जो था वो बीरभूम और मुर्शिदाबाद, जो बंगाल और भागलपुर बिहार के एरियाज हैं, अभी जो हम लोगों ने देखे ऊपर, वही होता है जैसे पुराने लोगों के साथ में हुआ, जैसे और भी हम लोगों ने देखा कि इनका जो रेबेलियन है military power of the British rule को आउटक्लास नहीं कर पाता, उनको हरा नहीं पाता। और बाद में भी Santhal लोगों की इंसर्जेंसी हुई है, लेकिन Santhal जो थे ना वो बहुत ही खतरनाक थे। Santhal और Munda रेबेलियन, ये दो जो रेबेलियन हुए ये थोड़े से इनका बड़े लेवल का रेबेलियन था। चलो अब बात करते हैं Munda रिबेलियन। ये एक one of the prominent nineteenth century का रिबेलियन है, end of the nineteen century. Birsa Munda इनका लीडर होता है। अच्छा, Santhal रेवोल्यूशन, Santhal रेबेलियन के अंदर कौन होता है? सिद्धू और कानू। Munda रेबेलियन के अंदर Birsa Munda. अब उसने ये एक टर्म दिया ulgulan, मतलब great tumult, great tumult, great agitation against the Munda राज, मतलब सॉरी ब्रिटिश राज। और उन्होंने ये बताया कि एक Munda राज स्थापित करना है। बेसिकली Munda ये कम्युनिटी वाले थे। तो अब होता क्या है कि मुंडाज बहुत पहले से enjoyed a preferential rent rate, मतलब वो खुंद कट्टीदार होते थे, फॉरेस्ट को क्लियर करना उनकी ही ज़मीन वगैरह थी। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी के आसपास जो बाहर से लोग आने लगे उनकी धीरे धीरे ज़मीन लोग ने कब्जा करना स्टार्ट की, और ये जो मुंडाज थे, मुंडाज अब उनके यहाँ पर काम करना शुरू कर देते हैं। मतलब ये हो जाता है कि बाहरी लोग आकर के खुद की ज़मीन के ऊपर, जिसकी ज़मीन होती है उसकी ज़मीन साइड लाइन करके अपने हक में कर लेना और सामने वाले को एज अ यहाँ पे लेबरर्स के तौर पे काम करवाना। तो वो लोग कौन थे? जागीरदार्स, ठेकेदार्स, coming as merchants and the money lenders. तो आए थे कुछ और बनकर, बन गए कुछ और। अब लैंड एलियनेशन, इनकी ज़मीन छूट जाती है। और ये कब से हो रहा था? ब्रिटिशर्स के आने से भी पहले चालू था ये। लेकिन जब यहाँ पर ब्रिटिश रूल आता है तो ये सारी चीज़ें और भी मजबूत हो जाती है और नॉन ट्राइबल लोग यहाँ पर आने लगते हैं। क्योंकि ब्रिटिशर्स का क्या था कि जहाँ से उनको पैसा मुनाफा मिलता है, एक्सप्लॉयटेशन करो, कुछ भी करो, हमको पैसा चाहिए, उनका ये एक नियत था। इंसिडेंट्स ऑफ फोर्स लेबर और बेड बेगारी ऑल्सो इंक्रीज ड्रामेटिकली, ज़बरदस्ती काम करवाना सेम लाइक जैसे संथल्स के साथ में हुआ था। Unscrupulous contractors moreover had turn the region into a recruiting ground for indentured labour. तो यहाँ पर एक बेड बेगारी वाला सिस्टम चल रहा था। उसके साथ साथ में ल्यूथरन, एंग्लिकन, कैथोलिक मिशंस, यहाँ पर क्रिश्चियनिटी का भी स्प्रेड धीरे धीरे करना चालू किए with the through the education. तो tribal solidarity was undermined as the social difference between the Christian and non Christian Mundas deepened. मतलब मुंडाज अब दो भाग में बट जाते हैं, एक क्रिश्चियन और एक नॉन क्रिश्चियन, ठीक है।
Agrarian discontent the advent of the Christianity therefore help the revitalisation of the movement. मतलब ये जो एग्रीकल्चर वगैरह का ये जो डिसकंटेंट चल रहा था जिससे सभी लोग परेशान थे, और उसके बाद में जो क्रिश्चियनिटी आया था, ये दो चीज़ों के वजह से यहाँ पे जो मुंडाज हैं उनको एक अपर हैंड मिल जाता है और सारे लोग साथ में आते हैं और वो लोग ये सोचते हैं कि अब it is the right time to strike on the Britishers and the money lenders, ठेकेदार्स और जागीरदार्स। Birsa Munda यहाँ पे इस ग्रुप का लीडर था, तो उन्होंने मूवमेंट को लीड किया जितने भी विलेज के वेस्ट लैंड्स थे, और यहाँ पर उन्होंने आवाज़ उठाई कि भाई फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ओवरटेक करने वाला है तो उसको हमको बचाना चाहिए। 1895 में बिरसा ने यहाँ पर एक विजन देखा, मतलब विजन ऑफ गॉड, और उसके बाद में खुद एक प्रॉफिट बता दिया, मिरेकुलस हीलिंग पावर्स है उसके पास, और बहुत सारे हज़ारों लोग दूर दूर से बिरसा से बातें सुनने के लिए उसकी आते थे। उसने बताया कि भाई आने वाला टाइम बहुत ख़तरनाक है, हमको हमारे लिए फ़ाइट करना होगा, सुपरस्टिशन के ख़िलाफ़ फ़ाइट करना है, एनिमल सेक्रीफाइसेस छोड़ देना है, दारू शराब छोड़ देना है, सेक्रेड थ्रेड पहनना है, और उसके बाद में हमारे एरिया में ही हमको रहना है सेक्रेड ग्रूव में। तो ये बेसिकली एक ऐसा मूवमेंट था जो पहले मुंडाज ऑलरेडी सोसाइटी के अंदर ये सारी प्योरिटी थी, लेकिन ब्रिटिशर्स आने के बाद में इनका जो प्योरिटी था वो ख़त्म हो गया था। अब वो आप वापस से अपनी प्योरिटी मेंटेन करना चाहते हैं, यहाँ से इनको भगाना चाहते हैं। अब Christianity influence the movement as well. It use the both Hindu and Christian idioms, created the Munda ideology and the world view. मतलब वहाँ पे बहुत सारे लोग क्रिश्चियनिटी में भी कन्वर्ट हो गए थे, तो वही एक रीज़न है कि क्रिश्चियनिटी ने भी यहाँ पर उनको हेल्प किया है। ब्रिटिश ने ये देखा कि भाई जो Birsa Munda से उनको कुछ खतरा है, तो 1895 में उनको दो साल के लिए जेल भेज दिया गया। जब वो जेल से रिटर्न आते हैं तो वो शांत नहीं और ज़्यादा ख़तरनाक हो जाते हैं ब्रिटिशर्स के लिए। बिरसा ने यहाँ पर यह बताया कि भाई जो ठेकेदार है, जागीरदार, राजा, हाकिम, क्रिश्चियंस, इनको सभी को अपने ठिकाना लगा लगाना पड़ेगा, because इन्हीं की वजह से आज हम गरीब बन कर के बैठे हैं, हमारी ज़मीन आज ये लेकर के बैठे हैं, और ये सब साथ में ही इनकी पूरी की पूरी पॉलिटिक्स है हमको गरीब बनाने की। जो रिबल्स हैं उन्होंने पुलिस स्टेशंस वगैरह अटैक किए, चर्चेज और मिशनरीज। क्रिसमस ईव 1899, मतलब वही 25 दिसंबर को क्रिसमस होता है, तो मुंडाज ने यहाँ पर और उनके जो ग्रुप ने बहुत सारे चर्चेज वगैरह के अंदर आग लगा दी, जो छः पुलिस थाने के रीजन में आता था और रांची और सिंहभूम को कवर किया करता था। जनवरी 1900 में पुलिस स्टेशंस वर टारगेटेड, और ऐसा कहा गया कि भाई बिरसा के जो फॉलोअर्स हैं वो रांची वगैरह भी अटैक करेंगे।
अब उसके बाद में क्या हुआ, ब्रिटिशर्स कम नहीं थे, नाइनटीन हंड्रेड्स मतलब बीसवीं सदी का आगाज़ होने वाला है, तो काफ़ी डेवलप हो चुका है देश दुनिया। अब रिबेल्स को डिफीट किया गया बिकॉज ये थोड़े ही थे और ब्रिटिशर्स का network all over the India फैला हुआ था। तो बिरसा को कैप्चर किया गया और उसके बाद में जेल में डाल दिया गया। साढ़े तीन सौ मुंडास के ऊपर ट्रायल चले जो रिबेलियन के अंदर शामिल थे। तीन लोगों को फांसी की सज़ा होती है, फोर्टी फोर लोगों को यहाँ पर ट्रांसपोर्टेड फॉर लाइफ, उम्र कैद। अब गवर्नमेंट ने यहाँ पर उनको जो ग्रीवेंसेस, उनके जो प्रॉब्लम है उसको रिड्रेस करने के लिए यहाँ पर कुछ सेटलमेंट एक्ट्स बनाए। 1902 1910 में Chota Nagpur tenancy act of 1908 provided some recognition of their Khuntkatti rights and banned force labour. तो फोर्स लेबर को बैन किया गया और उसके बाद में जो खुंदकट्टी राइट्स है वो उनको वापस से दी गई। तो मुंडास ने अपने हक के लिए फाइट किया और उनको यहाँ पर राइट्स भी मिले, फोर्स लेबर से वो बच भी गए। In this way Chota Nagpur tribals won a degree of legal protection of their land rights. तो लीगल प्रोटेक्शन उनको मिल जाता है यहाँ पर लैंड राइट्स के लिए। तो यहीं तक के था ट्राइबल मूवमेंट्स। चलो मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टेक केयर एंड जय हिंद।